श्री बंडारू दत्तात्रेय जी, केंद्रीय मंत्रिपरिषद के मेरे सहयोगी नरेंद्र सिंह तोमर जी, हरदीप सिंह पुरी जी, रामेश्वर तेली जी, सांसदगण, विधायकगण, पानीपत में बड़ी संख्या में उपस्थित मेरे प्यारे किसान भाई और बहन, इस कार्यक्रम से जुड़े अन्य सभी महानुभाव, देवी और सज्जनों, आप सभी को विश्व बायोफ्यूल दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का कार्यक्रम पानीपत, हरियाणा समेत पूरे देश के किसानों के लिए बहुत अहम है। ये जो पानीपत में आधुनिक इथेनॉल का प्लांट लगा है, जैविक ईंधन प्लांट बना है, वो तो एक शुरुआत मात्र है। इस प्लांट की वजह से दिल्ली, एनसीआर और पूरे हरियाणा में प्रदूषण कम करने में भी मदद मिलेगी। मैं हरियाणा के लोगों को, विशेष रूप से मेरे किसान बहनों भाइयों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। वैसे आज हरियाणा डबल बधाई का हकदार भी है। कॉमनवेल्थ गेम्स में हरियाणा के बेटे बेटियों ने बहुत शानदार प्रदर्शन करके देश का माथा ऊंचा किया है, देश को बहुत सारे मेडल दिलाए हैं। खेल के मैदान में जो ऊर्जा हरियाणा के खिलाड़ी दिखाते हैं, वैसे ही अब हरियाणा के खेत भी ऊर्जा पैदा करके दिखाएंगे। साथियों, प्रकृति की पूजा करने वाले हमारे देश में बायोफ्यूल या जैविक ईंधन प्रकृति की रक्षा का ही एक पर्याय है।
हमारे किसान भाई बहन तो इसे और अच्छी तरह समझते हैं। हमारे लिए जैव ईंधन यानी हरियाली लाने वाला ईंधन, पर्यावरण बचाने वाला ईंधन। आप किसान भाई बहन तो सदियों से इतने जागरूक हैं कि बीज बोने से लेकर फसल उगाने और फिर उसे बाजार में पहुंचाने तक किसी भी चीज को बर्बाद नहीं होने देते। किसान अपने खेत से उगने वाली हर चीज उसका बखूबी इस्तेमाल करना जानते हैं। जिस खेत में लोगों के लिए अन्न उगता है, उसी से पशुओं के लिए चारा भी आता है। फसल कटाई के बाद खेत में जो पराली बच जाती है, उसका भी हमारे अधिकतर किसान सही उपयोग करना जानते हैं। पराली का इस्तेमाल पशुओं के चारे के लिए होता है। बहुत से गांवों में मिट्टी के बर्तन पकाने के लिए भी पराली उपयोग में लाई जाती है। लेकिन ये भी सच है कि हरियाणा जैसे क्षेत्रों में जहां धान और गेहूं की पैदावार ज्यादा होती है, वहां पराली का पूरा इस्तेमाल नहीं हो पाता था। अब यहां के किसानों को पराली के उपयोग का एक और साधन मिल रहा है और ये साधन है आधुनिक इथेनॉल प्लांट, जैविक ईंधन प्लांट। पानीपत के जैविक ईंधन प्लांट से पराली का बिना ये जलाए भी निपटारा हो पाएगा और इसके एक नहीं, दो नहीं, बल्कि कई सारे फायदे एक साथ होने वाले हैं। पहला फायदा तो ये होगा कि पराली जलाने से धरती मां को जो पीड़ा होती थी, जो आग में धरती मां झुलसती थी, उस पीड़ा से धरती मां को मुक्ति मिलेगी। धरती मां को भी अच्छा लगेगा कि पराली का अब सही जगह इस्तेमाल हो रहा है।
दूसरा फायदा ये होगा कि पराली काटने से लेकर उसके निस्तारण के लिए जो नई व्यवस्था बन रही है, नई मशीनें आ रही हैं, ट्रांसपोर्टेशन के लिए नई सुविधा बन रही है, जो ये नए जैविक ईंधन प्लांट लग रहे हैं, इन सबसे गांवों में रोजगार के नए अवसर पैदा होंगे, ग्रीन जॉब का क्षेत्र मजबूत होगा। तीसरा फायदा होगा कि जो पराली किसानों के लिए बोझ थी, परेशानी का कारण था, वही उनके लिए अतिरिक्त आय का माध्यम बनेगी। चौथा फायदा ये होगा कि प्रदूषण कम होगा, पर्यावरण की रक्षा में किसानों का योगदान और बढ़ेगा। और पांचवा लाभ ये होगा कि देश को एक वैकल्पिक ईंधन भी मिलेगा। यानी पहले जो पराली नुकसान का कारण बनती थी, उसी से ये पांच अमृत निकलेंगे। मुझे खुशी है कि देश के अलग-अलग हिस्सों में ऐसे कई जैविक ईंधन प्लांट लगाने का काम किया जा रहा है। साथियों, जिन लोगों में राजनीतिक स्वार्थ के लिए शॉर्टकट अपनाकर समस्याओं को टाल देने की प्रवृत्ति होती है, वो कभी समस्याओं का स्थायी समाधान नहीं कर सकते। शॉर्टकट अपनाने वालों को कुछ समय के लिए वाहवाही भले मिल जाए, राजनीतिक फायदा भले हो जाए, लेकिन समस्या कम नहीं होती। इसलिए ही मैं कहता हूं कि शॉर्टकट अपनाने से शॉर्ट सर्किट अवश्य होता है। शॉर्टकट पर चलने के बजाय हमारी सरकार समस्याओं के स्थायी समाधान में जुटी है। पराली की दिक्कतों के बारे में भी बरसों से कितना कुछ कहा गया, लेकिन शॉर्टकट वाले इसका समाधान नहीं दे पाए। हम किसानों की पराली से जुड़ी समस्याओं को समझते हैं, इसलिए उन्हें इससे छुटकारा पाने के आसान विकल्प भी दे रहे हैं। हमने जो किसान उत्पाद संघ है, एफपीओज है, उन्हें पराली के निस्तारण के लिए आर्थिक मदद दी। इससे जुड़ी आधुनिक मशीनों की खरीद के लिए 80 प्रतिशत तक की सब्सिडी भी दी। अब पानीपत में लगा ये जैविक ईंधन प्लांट भी पराली की समस्या के स्थायी समाधान में मदद करने वाला है। इस आधुनिक प्लांट में धान और गेहूं के भूसे के साथ ही मक्के का बचा हुआ हिस्सा, गन्ने की खोई, सड़ा गला अनाज, इन सभी का इस्तेमाल इथेनॉल बनाने में किया जाएगा। यानी किसानों की बहुत बड़ी चिंता समाप्त होगी। हमारे अन्नदाता जो मजबूरी में पराली जलाते थे, जिन्हें इस वजह से बदनाम कर दिया गया था, उन्हें भी अब गर्व होगा कि वो इथेनॉल या जैविक ईंधन के उत्पादन में भी मदद कर रहे हैं, राष्ट्र निर्माण में मदद कर रहे हैं। गाय भैंसों से जो गोबर होता है, खेतों से जो कचरा निकलता है, उसके निपटारे के लिए सरकार ने और एक योजना भी चलाई है, गोबरधन योजना भी शुरू की है। गोबरधन योजना भी किसानों की आय बढ़ाने का एक और माध्यम बन रही है। साथियों, आजादी के इतने दशकों तक हम फर्टिलाइजर हो, केमिकल हो, खाने का तेल हो, कच्चा तेल हो, गैस हो, इनके लिए विदेशों पर बहुत अधिक निर्भर रहे हैं। इसलिए जैसे ही वैश्विक परिस्थितियों की वजह से सप्लाई चेन में अवरोध आता है, भारत भी दिक्कतों से बच नहीं सकता है। बीते आठ वर्षों से देश इन चुनौतियों के स्थायी समाधान पर भी काम कर रहा है। देश में नए फर्टिलाइजर प्लांट लग रहे हैं, नैनो फर्टिलाइजर का उत्पादन हो रहा है। खाद्य तेल के लिए नए नए मिशन भी शुरू हुए हैं। आने वाले समय में ये सभी देश को समस्याओं के स्थायी समाधान की तरफ ले जाएंगे। साथियों, आजादी के अमृत काल में देश आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को साकार करने की तरफ तेजी से बढ़ रहा है। हमारे गांव और हमारे किसान आत्मनिर्भरता के सबसे बड़े उदाहरण हैं। किसान अपनी जरूरत की चीजें काफी हद तक अपने गांव में ही जुटा लेते हैं। गांव की सामाजिक आर्थिक व्यवस्था ऐसी होती है कि जब एक दूसरे की जरूरतों को पूरा भी करने के लिए सब साथ आ जाते हैं। यही वजह है कि गांव के लोगों में बचत की प्रवृत्ति भी बहुत मजबूत होती है। उनकी ये प्रवृत्ति देश के पैसे भी बचा रही है। पेट्रोल में इथेनॉल मिलाने से बीते सात आठ साल में देश के करीब करीब पचास हजार करोड़ रुपए बाहर विदेश जाने से बचे हैं और करीब करीब इतने ही हजार करोड़ रुपए इथेनॉल ब्लेंडिंग की वजह से हमारे देश के किसानों के पास गए हैं। यानी जो पैसे विदेश जाते थे वो एक तरह से हमारे किसानों को मिले हैं। साथियों, 21वीं सदी के नए भारत में एक और बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ है। आज देश बड़े संकल्प ले रहा है और उन्हें सिद्ध भी करके दिखा रहा है। कुछ साल पहले देश ने तय किया था कि पेट्रोल में 10% तक इथेनॉल मिलाने का लक्ष्य पूरा करेंगे। हमारे किसान भाई बहनों की मदद से देश ने ये लक्ष्य समय से पहले ही हासिल कर लिया। आठ साल पहले हमारे देश में इथेनॉल का उत्पादन सिर्फ 40 करोड़ लीटर के आसपास होता था।
आज करीब करीब 400 करोड़ लीटर इथेनॉल का उत्पादन हो रहा है। इतनी बड़ी मात्रा में इथेनॉल बनाने के लिए कच्चा माल हमारे किसानों के खेतों से ही तो आता है। खासकर गन्ना किसानों को इससे बहुत बड़ा लाभ हुआ है। देश कैसे बड़े लक्ष्य हासिल कर रहा है, इसका मैं अपने किसान भाइयों बहनों को एक और उदाहरण देता हूं। 2014 तक देश में सिर्फ 14 करोड़ के आसपास एलपीजी गैस कनेक्शन थे। देश की आधी आबादी को, माताओं बहनों को रसोई के धुएं में छोड़ दिया गया था। बहनों बेटियों के खराब स्वास्थ्य और असुविधा से जो नुकसान होता है, उसकी पहले परवाह ही नहीं की गई। मुझे खुशी है कि आज उज्ज्वला योजना से ही 9 करोड़ से ज्यादा गैस कनेक्शन गरीब बहनों को दिए जा चुके हैं। अब हम देश में करीब करीब शत प्रतिशत एलपीजी कवरेज तक पहुंच चुके हैं। 14 करोड़ से बढ़कर आज देश में करीब 31 करोड़ गैस कनेक्शन है। इससे हमारे गरीब परिवार, मध्यम वर्ग के लोगों को बहुत ज्यादा सुविधा हुई है। साथियों, देश में सीएनजी नेटवर्क बढ़ाने और पाइप से सस्ती गैस घर घर पहुंचाने के लिए भी तेजी से काम चल रहा है। हमारे देश में 90 के दशक में सीएनजी स्टेशन लगने शुरू हुए थे। 8 साल पहले तक देश में सीएनजी के 800 से भी कम स्टेशन थे। घरों में पाइप से आने वाली गैस के कनेक्शन भी कुछ लाख ही थे। आज देश भर में साढ़े चार हजार से अधिक सीएनजी स्टेशन है और पाइप से गैस के कनेक्शन का आंकड़ा 1 करोड़ को छू रहा है।
आज जब हम आजादी के 75 वर्ष पूरे कर रहे हैं तो देश इस लक्ष्य पर भी काम कर रहा है कि अगले कुछ वर्षों में देश के 75% से ज्यादा घरों में पाइप से गैस पहुंचने लगे। साथियों, आज जो सैकड़ों किलोमीटर लंबी गैस पाइपलाइनें हम बिछा रहे हैं, जो आधुनिक प्लांट, जो फैक्ट्रियां हम लगा रहे हैं, इनका सबसे अधिक लाभ हमारी युवा पीढ़ी को होगा। देश में ग्रीन जॉब्स के निरंतर नए अवसर बनेंगे, रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। आज की समस्याएं हमारी भावी पीढ़ियों को कष्ट नहीं देगी। यही सही विकास है, यही विकास की सच्ची प्रतिबद्धता है। साथियों, अगर राजनीति में ही स्वार्थ होगा तो कोई भी आकर पेट्रोल डीजल भी मुफ्त देने की घोषणा कर सकता है। ऐसे कदम हमारे बच्चों से उनका हक छीनेंगे, देश को आत्मनिर्भर बनने से रोकेंगे। ऐसी स्वार्थ भरी नीतियों से देश के ईमानदार टैक्स पेयर का बोझ भी बढ़ता ही जाएगा। अपने राजनीतिक स्वार्थ के लिए ऐसी घोषणाएं करने वाले कभी नई टेक्नोलॉजी पर निवेश नहीं करेंगे। वो किसान से झूठे वायदे करेंगे, लेकिन किसानों की आय बढ़ाने के लिए इथेनॉल जैसे प्लांट कभी नहीं लगाएंगे। वो बढ़ते प्रदूषण पर हवाई हवा हवा हवाई बातें करते रहेंगे, लेकिन इसको रोकने के लिए जो कुछ करना होगा उससे दूर भागेंगे। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, ये नीति नहीं अनीति है। ये राष्ट्रहित नहीं, ये राष्ट्र अहित है। ये राष्ट्र निर्माण नहीं, राष्ट्र को पीछे धकेलने की कोशिश है। देश के सामने जो चुनौतियां हैं उनसे निपटने के लिए साफ नीयत चाहिए, निष्ठा चाहिए, नीति चाहिए।
इसके लिए परिश्रम की पराकाष्ठा करनी पड़ती है और सरकार को बहुत सारी राशि निवेश करनी पड़ती है। जब सरकारों के पैसा होगा ही नहीं, उसके पास धन ही नहीं होगा, तो इथेनॉल प्लांट, बायोगैस प्लांट, बड़े बड़े सोलर प्लांट, हाइड्रोजन गैस के प्लांट जो आज लग रहे हैं वो भी बंद हो जाएंगे। हमें ये याद रखना है कि हम भले ही रहे या न रहे, लेकिन ये राष्ट्र तो हमेशा रहेगा। सदियों से रहता आया है, सदियों तक रहने वाला है। उसमें रहने वाली संतानें भी हमेशा रहेगी। हमें हमारी भावी संतानों के भविष्य को बर्बाद करने का हक नहीं है। साथियों, आजादी के लिए अपना जीवन बलिदान करने वालों ने भी इसी शाश्वत भावना से काम किया है। अगर वो भी तब अपना सोचते हैं, अपना स्वार्थ देखते, तो उनके जीवन में भी कोई कष्ट नहीं आता। वो कठिनाइयों से, गोलियों से, फांसी के फंदे से, यातनाओं से बच जाते, लेकिन उनकी संतानें यानी हम, हम भारत के लोग आज आजादी का अमृत महोत्सव नहीं मना पाते। अगस्त का ये महीना क्रांति का महीना है, इसलिए एक देश के रूप में हमें ये संकल्प लेना है कि ऐसी हर प्रवृत्ति को बढ़ने नहीं देंगे। ये देश का सामूहिक दायित्व है। साथियों, आजादी के इस अमृत महोत्सव में आज जब देश तिरंगे के रंग में रंगा हुआ है, तब कुछ ऐसा भी हुआ है जिसकी तरफ देश का ध्यान दिलाना चाहता हूं। हमारे वीर स्वतंत्रता सेनानियों को अपमानित करने का, इस पवित्र अवसर को अपवित्र करने का प्रयास किया गया है। ऐसे लोगों की मानसिकता देश को भी समझना जरूरी है।
हम जानते हैं कभी-कभी कोई मरीज अपनी लंबी बीमारी के इलाज से थक जाता है, निराश हो जाता है, अच्छे अच्छे डॉक्टरों से सलाह लेने के बावजूद जब उसे लाभ नहीं होता तो वो कितना ही पढ़ा लिखा क्यों न हो, अंधविश्वास की तरफ बढ़ने लग जाता है। वो झाड़ फूंक कराने लगता है, टोने टोटके पर, काले जादू पर विश्वास करने लगता है। ऐसे ही हमारे देश में भी कुछ लोग हैं जो नकारात्मकता के भंवर में फंसे हुए हैं, निराशा में डूबे हुए हैं। सरकार के खिलाफ झूठ पर झूठ बोलने के बाद भी जनता जनार्दन ऐसे लोगों पर भरोसा करने को तैयार नहीं है। ऐसी हताशा में ये लोग भी अब काले जादू की तरफ मुड़ते नजर आ रहे हैं। अभी हमने 5 अगस्त को देखा है कि कैसे काले जादू का, काले जादू को फैलाने का भरपूर प्रयास किया गया। ये लोग सोचते हैं कि काले कपड़े पहनकर उनकी निराशा हताशा का काल समाप्त हो जाएगा, लेकिन उन्हें पता नहीं है कि वो कितनी ही झाड़ फूंक कर ले, कितना ही काला जादू कर ले, अंधविश्वास कर ले, जनता का विश्वास अब उन पर दोबारा कभी नहीं बन पाएगा। और मैं ये भी कहूंगा कि इस काले जादू के फेर में आजादी के अमृत महोत्सव का अपमान न करें, तिरंगे का अपमान न करें। साथियों, कुछ राजनीतिक दलों की स्वार्थ नीति से अलग हमारी सरकार सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र पर काम करती रहेगी। मुझे पूरा विश्वास है कि विकास के लिए सकारात्मक विश्वास की ऊर्जा इसी तरह पैदा होती रहेगी। एक बार फिर हरियाणा के कोटि-कोटि साथियों को, किसान और पशुपालक बहन भाइयों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। कल रक्षाबंधन का पवित्र त्योहार भी है।
भाई बहन के स्नेह के प्रतीक इस पर्व पर हर भाई अपना कर्तव्य निभाने का संकल्प दोहराता है। कल एक नागरिक के तौर पर भी हमें देश के प्रति अपने कर्तव्य निभाने का संकल्प दोहराना है। इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो अभी आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे थे जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पानीपत स्थित जो टू जी इथेनॉल प्लांट है उसका उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उद्घाटन किया और इस कार्यक्रम को संबोधित भी किया। बहुत सारी अहम बातें प्रधानमंत्री ने इस दौरान कही। उन्होंने कहा कि देखिए, आज विश्व जैव ईंधन दिवस है और न सिर्फ ये कार्यक्रम और ये प्लांट पानीपत बल्कि पूरे देश के किसानों के लिए काफ़ी अहम साबित होने वाला है। और ये हम आपको कुछ पॉइंटर्स के ज़रिए बता रहे हैं कि किस तरह से प्रधानमंत्री के संबोधन की क्या कुछ खास बातें रहीं। उन्होंने कहा, आधुनिक इथेनॉल का ये प्लांट न सिर्फ ये एक शुरुआत मात्र है, बल्कि इससे दिल्ली, एनसीआर और हरियाणा में प्रदूषण कम होने में काफ़ी मदद मिलेगी। ये बस एक शुरुआत भर है। इससे दिल्ली, एनसीआर और हरियाणा में प्रदूषण का जो स्तर काफ़ी बढ़ जाता है, उससे काफ़ी निपटने में काफ़ी मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि आज हरियाणा डबल बधाई का हकदार भी है। किस तरह से, जिस तरह से वहाँ के खिलाड़ियों ने, वहाँ के बेटे बेटियों ने देश का नाम कॉमनवेल्थ गेम में रोशन किया है, देश का सर ऊंचा किया है, उसी तरह से ये जो ऊर्जा यहाँ से निकलेगी, यहाँ के खेतों से जो ऊर्जा निकलेगी, वो देश को और यहाँ के किसानों को, बाकी किसानों को भी ऊर्जा पैदा और ऊर्जावान बनाएगी। बायोफ्यूल प्रकृति की रक्षा का ही एक पर्याय है। प्रधानमंत्री ने यह भी कहा कि अगर आप बायोफ्यूल का प्रयोग करते हैं, जैव ईंधन का प्रयोग करते हैं, तो ये कहीं ना कहीं प्रकृति के रक्षा के तौर पर ही इसे माना जाएगा। उन्होंने कहा कि पराली जलाने से धरती माँ झुलसती थी, उससे अब इस प्लांट के जरिए धरती माँ को मुक्ति मिलेगी, जब किसान अपने पराली को लेकर यहाँ आएंगे और उससे एथेनॉल का निर्माण किया जाएगा। और इससे कहीं ना कहीं जो आसपास के गांव हैं, उन गांव के लोगों को भी रोजगार मिलेगा। और ये रोजगार ग्रीन जॉब का उन्होंने नाम दिया कि ये ग्रीन जॉब्स होंगे और ग्रीन जॉब का जो क्षेत्र है वो काफ़ी मजबूत होगा। उन्होंने ये भी कहा कि इस पराली की वजह से जो लोग परेशान थे, अब उनके लिए ये एक अतिरिक्त आय का स्रोत बन जाएगा।
उन्होंने ये भी कहा कि शॉर्टकट अपनाने के बजाय हमारी सरकार समस्या के स्थायी समाधान निकालने में हमेशा से लगी हुई है। हम इस समस्या को समझते हैं, इसलिए इसका स्थायी समाधान भी दे रहे हैं। पराली की समस्या हम जानते हैं कि दिल्ली एनसीआर के लोगों के लिए काफ़ी बड़ी मुसीबत होती है। आज़ादी के अमृतकाल में देश आत्मनिर्भर बन रहा है और संकल्प को साकार करने की दिशा में लगातार देश आगे बढ़ता जा रहा है। हमारे किसान और गांव आत्मनिर्भरता का सबसे बड़ा उनके एग्जाम्पल हैं, उनके उदाहरण हैं। प्रधानमंत्री ने ये भी बातें कही। उन्होंने कहा कि पेट्रोल में इथेनॉल मिलाने से करीब करीब पचास हजार करोड़ रुपए विदेश जाने से बचे हैं। पचास हजार करोड़ रुपए, और इतना ही पैसा देश के किसानों को भी मिला है। प्रधानमंत्री ने ये कहा पचास हजार करोड़ रुपए। उन्होंने कहा कि आज देश में करीब करीब 400 करोड़ लीटर इथेनॉल का उत्पादन हो रहा है। पूरे देश में सीएनजी नेटवर्क बढ़ाने और जो गैस बेस्ड इकोनॉमी है उसको बढ़ाने की दिशा में हम लगातार आगे बढ़ते जा रहे हैं और पचहत्तर फीसद से ज़्यादा घरों में पाइप से गैस पहुंचने भी लगा है। अगले कुछ वर्षों में ये पहुंच जाएगा। आज की समस्याएं हम आने वाली पीढ़ियों को हम ना दें, उन्हें कष्ट ना दें, ये प्रधानमंत्री ने कहा है। उन्होंने कहा कि दूसरे राजनीतिक दल बढ़ते प्रदूषण पर हवाई बातें करते हैं, उसे रोकने के लिए जो करना होगा उससे वो दूर भाग जाते हैं। देश की समस्याओं से निपटने के लिए एक नीति चाहिए, नीयत चाहिए, निष्ठा चाहिए, तभी हम उन समस्याओं से देश को निजात दिला सकते हैं। उन्होंने कहा कि हम भले ही रहें या ना रहें, ये राष्ट्र हमेशा से है और हमेशा से ही रहेगा। जो लोग सोचते हैं काले कपड़े पहनकर उनकी निराशा हताशा का दौर खत्म हो जाएगा, प्रधानमंत्री ने ऐसा कहा कि कितना ही वो जादू टोना कर लें, कितना ही झाड़ फूंक कर लें, जनता पर, जनता उन पर भरोसा नहीं करेगी। प्रधानमंत्री का ये कटाक्ष। और आज का कार्यक्रम ये उन्होंने कहा कि न सिर्फ पानीपत के लिए बल्कि पूरे देश के किसानों के लिए काफी अहम है। तो ये कुछ अहम बातें जो कि प्रधानमंत्री ने इस टू जी इथेनॉल प्लांट के उद्घाटन, जो कि वीडियो कॉन्फ्रेंस से उद्घाटन किया, उस पर उन्होंने बातें कही। बढ़ेंगे आगे और यहाँ रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए। आप देखते रहिए DD news.
फसल बीमा से अब सुरक्षित आत्मनिर्भर बन जाए किसान।
एआईसी के संग मौसम की मार अब नहीं करेगी तंग, नुकसान की होगी पूरी भरपाई।
एआईसी किसान का हम राही।
Agriculture insurance company of India limited, संपन्न भारत की पहचान, बीमित फसल खुशहाल किसान।
मानसून में गर्मी से राहत तो मिलती है, पर इस दौरान बीमारी की संभावना भी बढ़ जाती है। बरसात में असुरक्षित भोजन खाने की वजह से खाद्य जनित बीमारियों की संभावना बढ़ सकती है। कुछ अहम चीजें जिनसे हम सुरक्षित रह सकते हैं। खाना पकाने से पहले बाजार से खरीदी गई सभी चीजों को ठीक से धो लें। अपनी और आसपास की स्वच्छता का ध्यान रखें। सिर्फ साफ पानी का ही इस्तेमाल करें। ताजा खाना ही खाएं और उतना ही बनाएं जितनी आवश्यकता हो। बचे हुए खाने को ठंडा होते ही फ्रिज में रख दें ताकि खाने में हानिकारक सूक्ष्म जीवों का विकास न हो। और जब खाएं तो उसे अच्छी तरह गर्म करके खाएं। जल्दी खराब होने वाली चीजें जैसे दूध, दही को तुरंत फ्रिज में रखें। अपने खाने में ताजी और स्थानीय सामग्री का इस्तेमाल करें। काली मिर्च, लहसुन, अदरक, जीरा, धनिया, हल्दी भी शामिल करें। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।
चल भाई, झुमके बदली कराने हैं।
अरे आंटी, ये रही सामने सोने की दुकान, यहाँ से बदलवा लो।
पर खरीदा तो उस दुकान से था।
अरे अगर हॉलमार्क का निशान है ना, तो कहीं से भी अदला बदली करा लो, वो भी बिना किसी डर के।
सच?
हाँ, सोलह आने।
सोना कहीं भी खरीदो, बेचो, बेझिझक, बेफिक्र, हॉलमार्क के साथ। हॉलमार्क है तो सोना है।
Under the visionary leadership of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi, the Ministry of Ayush has set up an Export Promotion Council.
पारंपरिक और आधुनिक इलाज की साझा ताकत को मजबूत करना होगा। आयुष और मॉडर्न हेल्थ केयर का एक साथ एक बराबर विकास होगा, तभी बेहतर स्वास्थ्य समाधान हम तैयार कर पाएंगे।
Owing to our Prime Minister Shri Narendra Modi's efforts and focused approach, the market size for Ayush streams, including Ayurveda, Yoga and Naturopathy, Unani, Siddha, Sowa Rigpa and Homeopathy, has crossed over 18.2 billion US dollars, growing at 17% every year. The Ayush Excel will add to this growth by facilitating ease of doing business and reducing compliance burden for Indian exporters. It will facilitate the promotion, publicity, and exports of India's Ayush for global good and establish worldwide recognition of Ayush streams as system of medicine. Ayush Excel shall also monitor the observance of international standards and regulations by exporters and will bring India's traditional medicinal sciences to the world in their full glory.
और ब्रेक बाद आपका फिर से स्वागत है। और इस मौके पर केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने कहा कि 2014 से पहले की सरकार ने कई प्रयास किए कि कुछ राज्य पाँच फीसद इथेनॉल ब्लेंडिंग हासिल करें, लेकिन 2014 तक हम केवल एक दशमलव चार फीसद इथेनॉल ही ब्लेंडिंग तक पहुंच पाए थे। मगर वक्त बदला और 2014 के बाद हमने आठ वर्षों में दस दशमलव एक छह फीसद तक इथेनॉल ब्लेंडिंग का लक्ष्य हासिल कर लिया है।
2014 से पहले तब की केंद्र सरकार ने काफी प्रयत्न करने किया कि कुछ राज्य 5 परसेंट एथेनॉल ब्लेंडिंग को हासिल करें, लेकिन 2014 तक हम सिर्फ 1.4 परसेंट ब्लेंडिंग तक पहुंच पाए थे। किंतु समय बदला और वर्ष 2014 में माननीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में इस विषय पर सकारात्मक प्रयास शुरू हुआ और केवल आठ वर्षों में भारत ने 1.4 परसेंट से लेकर 10.16 परसेंट एथेनॉल ब्लेंडिंग का लक्ष्य हासिल कर लिया है।
हमारे साथ हमारे सहयोगी सुधाकर दास इस वक्त ताज़ा अपडेट के साथ फोन लाइन में मौजूद हैं। सुधाकर, जैसा कि बहुत सारी अहम बातें कही, लेकिन प्रधानमंत्री ने, मैं थोड़ा सा इससे हटकर कि प्रधानमंत्री ने कहा कि काले कपड़े के बहाने जिस तरह से ईडी पर जो राजनीति हुई और उन्होंने अप्रत्यक्ष तौर पर कांग्रेस पर टिप्पणी की, उस पर आपकी एक टिप्पणी चाहूंगा, फिर मैं विषय पे आता हूं।
बिल्कुल, देखिए असीम, और खास तौर पर उन्होंने कहा भी कि ऐसे लोग हैं हमारे देश में जो काले जादू पर, अंधविश्वास पर विश्वास करने लगे हैं। ऐसे लोगों की मानसिकता देश को भी समझना जरूरी है। और सीधे तौर पर उन्होंने कहा कि 5 अगस्त को जिस तरह से काले कपड़े पहनकर कांग्रेस पार्टी ने प्रदर्शन किया था, और एक तरह से उन्होंने कहा कि अब आजादी के अमृत महोत्सव में देश जब अपने सेनानियों को याद कर रहा है, हमने देखा कि पूरा का पूरा एक सेशन आप याद कीजिए कि लगभग बहुत ज्यादा कामकाज नहीं हो पाया, क्योंकि महंगाई के मुद्दे पर कांग्रेस चर्चा चाहती थी। लेकिन जब वित्त मंत्री चर्चा का जवाब देने के लिए आई तो हमने देखा कि कांग्रेस सदन से भाग खड़ी हुई। तो एक तरह से उसी को निशाना प्रधानमंत्री ने बनाया और उन्होंने कहा कि
जी सुधाकर।
सुधाकर, आप हमें सुन पा रहे हैं? लगता है हमारा संपर्क उनसे टूट गया है। तो आ, काले कपड़ों के बहाने उन्होंने कांग्रेस पर कटाक्ष किया किस तरह से ईडी जो एक देश की जाँच एजेंसी है उनके कामकाज को प्रभावित किया गया, उन पर राजनीति आ, की गई, तो इस बहाने प्रधानमंत्री ने कांग्रेस पर साधा निशाना। लेकिन जिस तरह से आज का कार्यक्रम था, टू जी इथेनॉल प्लांट का उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उद्घाटन किया और ये हरियाणा के पानीपत में है और उन्होंने कहा कि ये विश्व जैव ईंधन दिवस है आज और ये प्लांट न सिर्फ पानीपत के बल्कि पूरे देश के किसानों के लिए काफ़ी अहम है। उन्होंने कहा कि ये बस एक शुरुआत है और इससे न सिर्फ दिल्ली एनसीआर बल्कि हरियाणा में भी जो प्रदूषण हम देखते हैं उससे काफ़ी मदद मिलेगी। सुधाकर हमारे साथ बने हुए अपनी बात पूरी कीजिए।
जी बिल्कुल, और देखिए उन्होंने वही कहा कि जनता कितना ही अंधविश्वास ये कर ले, सीधे तौर पर उन्होंने कहा कि लेकिन जनता का विश्वास अब उन पर दोबारा कभी नहीं बन पाएगा। और उन्होंने ये कहा कि काले जादू के फेर में एक तरह से ये अमृत, कम से कम अमृत महोत्सव का और तिरंगे का अपमान न करे। कुछ राजनीतिक दलों की स्वार्थ नीति से अलग उन्होंने कहा कि हमारी सरकार सबका साथ, सबका विकास, सबके विश्वास के मंत्र पर काम कर रही है, करती रहेगी। और उन्होंने उदाहरण भी दिया कि एक तरह से जब राजनीति में स्वार्थ कहीं आ जाता है तो किस तरह से देश के विकास के लिए, देश के बेहतर भविष्य के बजाय वो अपने बारे में, अपने हितों के बारे में सोचने लगते हैं। और ठीक यही बात एक तरह से पराली के समस्या के निदान को लेकर हमने देखा कि बीते दिनों में कई बार, चाहे दिल्ली सरकार की बात हो, पंजाब में पिछली सरकार की बात हो, इस सरकार की बात हो, तो इस तरह के जो प्रयास या अनाउंसमेंट कई तरह के हुए, भविष्य को लेकर, अपने बच्चों के भविष्य को लेकर किसी तरह से सोच की बात कहीं नजर नहीं आती। पीएम मोदी ने कहा भी कि हो सकता है आज मुफ्त के चक्कर में, राजनीतिक लाभ लेने के चक्कर में कोई ये भी अनाउंस कर दे कि भाई पेट्रोल डीजल को हम मुफ्त में दे देंगे, लेकिन इससे कोई हमारे देश के बच्चों का भविष्य सुरक्षित नहीं होता है। अगर आज की समस्याओं को हम अगली पीढ़ी के लिए छोड़ देंगे तो वो एक तरह से आ, हमें माफ नहीं कर पाएँगे। तो ये बात पीएम मोदी कहना चाहते थे कि आज की समस्याओं को आज ही सुलझाना होगा और ये भरोसा, विश्वास मोदी सरकार ने दिखाया। और पराली जैसी कितनी बड़ी समस्या असीम, हम खास तौर से सिर्फ दिल्ली की बात नहीं है, दिल्ली, गाजियाबाद, नोएडा, हरियाणा के जो आसपास के इलाके हैं और हरियाणा के तमाम शहरी इलाके, बहुत बड़ी समस्या के तौर पर इसको देखा जाता था। और किसानों को सीधे तौर पर जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता, किसान इसके लिए जिम्मेदार नहीं है। किसानों को अब सरकार ने एक सॉल्यूशन दिया है, किसानों को पराली के जरिए आमदनी का जरिया दिया है, तो देखिए निश्चित तौर पर इस समस्या का समाधान होगा। तो एक आज जरूर एक कार्यक्रम था, लेकिन उसके जरिए जो एक तरह से आ, आ, विकास को लेकर जो आ, एक राजनीति होनी चाहिए, विकास को लेकर जो बात होनी चाहिए, उसके बजाय जो नकारात्मकता का माहौल जो बनाने की कई दल कोशिश करते हैं या कई दल शॉर्टकट, पीएम मोदी ने जिक्र भी किया कि कई दल शॉर्टकट में चले जाते हैं, तुरंत लाभ तो हो सकता है लेकिन शॉर्टकट एक तरह से कई बार शॉर्ट सर्किट का कारण बन सकता है। तो निश्चित तौर पर उस ओर भी हमला बोला है, वो ऐसे लोगों से सचेत सावधान रहने की एक तरह से मुझे लगता है संदेश दिया।
और देखिए सुधाकर, उन्होंने हरियाणा के जो खिलाड़ी हैं जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में जिस तरह से अपनी ऊर्जा से देश का नाम रोशन किया, उन्होंने कहा कि हरियाणा के खेत भी अब ऊर्जा पैदा करके दिखाएंगे। सुधाकर
जी बिल्कुल, देखिए और बहुत महत्वपूर्ण है। हमने देखा कि खासतौर से असीम हरियाणा के खिलाड़ियों ने जिस तरह से मेडल की बरसात की है कॉमनवेल्थ गेम्स में, चाहे बे, बेटियों की खासतौर से अगर बात की जाए तो बहुत जिस शानदार तरीके से प्रदर्शन किया है और पीएम मोदी इस बात को लगातार कहते रहे कि जी।
जी सुधाकर, मैं आपको रोकना चाहूंगा यहाँ पे एक बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सूरत तिरंगा यात्रा कार्यक्रम को संबोधित किया। आइए वो सुनाते हैं आपको।
नमस्कार, आप सभी को आजादी के अमृत महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। अब से कुछ ही दिन बाद देश अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे कर रहा है और हम सब इस ऐतिहासिक स्वतंत्रता दिवस की पुरजोश तैयारी भी कर रहे हैं। हिंदुस्तान के हर कोने में तिरंगा ही तिरंगा छाया हुआ है। गुजरात का भी कोई कोना ऐसा नहीं है जो उमंग से भरा हुआ ना हो। और सूरत ने तो इसमें चार चांद लगा दिए हैं। आज पूरे देश का ध्यान सूरत पर है। सूरत की तिरंगा यात्रा एक तरह से लघु भारत के दर्शन हो रहे हैं। हाँ, शायद हिंदुस्तान का कोई कोना ऐसा नहीं होगा जिसके लोग सूरत में न बसते हो। और आज एक प्रकार से पूरा हिंदुस्तान सूरत की धरती पर तिरंगा यात्रा के अंदर शामिल हुआ है। और ये भी खुशी की बात है, समाज का हर वर्ग शामिल है। तिरंगे में जोड़ने की कितनी ताकत है, ये आज सूरत में हम देख रहे हैं।
सूरत ने अपने व्यापार, कारोबार, अपने उद्योगों के कारण दुनिया में अपनी एक अलग पहचान बनाई है। आज सूरत में हो रही तिरंगा यात्रा दुनिया भर में भी आकर्षण का केंद्र बनेगी। साथियों, आपने तिरंगा यात्रा में भारत माता की झांकी के साथ-साथ देश की संस्कृति और पहचान से जुड़ी झांकियां को भी शामिल किया है। विशेष रूप से बेटियों द्वारा शौर्य प्रदर्शन और युवाओं की जो भागीदारी है वो वाकई वाकई अद्भुत है। सूरत के लोगों ने हमारे स्वतंत्रता संग्राम की भावना को तिरंगा यात्रा में जीवंत कर दिया है। कोई वस्त्र विक्रेता है, कोई दुकानदार है, कोई लूम्स का कारीगर है, कोई सिलाई या एम्ब्रॉयडरी का कारीगर है, कोई ट्रांसपोर्टेशन से जुड़ा है, कोई हीरे जवाहरात से जुड़ा हुआ है। सूरत की पूरी टेक्सटाइल इंडस्ट्री, सूरत के लोगों ने इस आयोजन को बहुत भव्य बना दिया है। हर घर तिरंगा अभियान की इस जनभागीदारी के लिए और इस विशेष तिरंगा यात्रा के लिए मैं आप सबको बहुत बहुत बधाई देता हूं। मैं विशेष रूप से सांवर प्रसाद बुधिया जी और साकेत सेवा ही लक्ष्य ग्रुप से जुड़े सभी वॉलंटियर्स की सराहना करता हूं, जिन्होंने ये पहल शुरू की। संसद में मेरे साथी सी आर पाटिल जी का सहयोग इस पहल को और सशक्त बना रहा है। साथियों, हमारा राष्ट्रीय ध्वज अपने आप में देश के वस्त्र उद्योग, देश की खादी और हमारी आत्मनिर्भरता का एक प्रतीक रहा है। इस क्षेत्र में सूरत ने हमेशा से आत्मनिर्भर भारत के लिए आधार तैयार किया है।
सूरत के वस्त्र उद्योग ने भारत की उद्योग भावना का, भारत के स्किल और भारत की समृद्धि का प्रतिनिधित्व किया है। इसलिए ये तिरंगा यात्रा अपने आप में उस गौरव और प्रेरणा को भी समेटे हुए है। साथियों, भारत ने स्वाधीनता संग्राम के इतिहास में इतिहास गुजरात के गौरवशाली योगदान का अपना एक अलग ही स्वर्णिम अध्याय लिखा है। गुजरात ने बापू के रूप में आजादी की लड़ाई को नेतृत्व दिया। गुजरात ने लौह पुरुष सरदार पटेल जी से नायक दिए, जिन्होंने आजादी के बाद एक भारत श्रेष्ठ भारत की बुनियाद रची। बारडोली आंदोलन और दांडी यात्रा से निकले संदेश ने पूरे देश को एकजुट कर दिया था। गुजरात के इसी गौरवशाली अतीत का एक अभिन्न हिस्सा हमारा सूरत है और इसकी विरासत है। साथियों, भारत का तिरंगा केवल तीन रंगों को ही स्वयं में नहीं समेटे हैं। हमारा तिरंगा हमारे अतीत के गौरव को, हमारे वर्तमान की कर्तव्य निष्ठा को और भविष्य के सपनों का भी एक प्रतिबिंब है। हमारा तिरंगा भारत की एकता का, भारत की अखंडता का और भारत की विविधता का भी एक प्रतीक है। हमारे सेनानियों ने तिरंगे में देश के भविष्य को देखा, देश के सपनों को देखा और इसे कभी झुकने नहीं दिया। आज आजादी के 75 वर्ष बाद जब हम नए भारत की यात्रा शुरू कर रहे हैं तो तिरंगा एक बार फिर भारत की एकता और चेतना का प्रतिनिधित्व कर रहा है। मुझे खुशी है कि देश भर में हो रही तिरंगा यात्राओं में, हर घर तिरंगा अभियान में देश की वो शक्ति और भक्ति एक साथ झलक रही है। 13 अगस्त से 15 अगस्त के बीच भारत के हर घर में होगा तिरंगा, भारत के हर घर में फहराएगा तिरंगा। समाज के हर वर्ग, हर जाति, मत, पंथ के लोग स्वतः स्फूर्त एक ऐसे भाव के साथ, एकता की पहचान के साथ नए सपने और संकल्पों के साथ पूरा देश जुड़ रहा है। ये पहचान है भारत के कर्तव्यनिष्ठ नागरिक की। ये पहचान है मां भारती की संतान की। महिला, पुरुष, नौजवान, बुजुर्ग, जो जिस भूमिका में है, इस अभियान में अपना सहयोग दे रहा है, अपना कर्तव्य निभा रहा है। मुझे संतोष है कि हर घर तिरंगा अभियान की वजह से कितने ही गरीबों की, बुनकरों की, हैंडलूम में काम करने वालों की अतिरिक्त आय भी हो रही है। आजादी के अमृत महोत्सव में इस तरह के आयोजन हमारे संकल्पों को एक नई ऊर्जा देंगे। जन भागीदारी के अभियान नए भारत की बुनियाद को मजबूत करेंगे। इसी विश्वास के साथ आप सभी को, गुजरात को, पूरे देश को और खास करके મારા સુરતના લાલાઓને ખૂબ ખૂબ શુભકામનાઓ। અને સુરત એકવાર નક્કી કરે ને પછી ક્યારે પાછી પાની ન કરે. આ સુરતની વિશેષતા છે. સુરત જે રીતે ધમધમી રહ્યું છે, સુરત જે રીતે પ્રગતિની નઈ નવી નવી ઊંચાઈઓ પાર કરી રહ્યું છે, એના મૂળમાં આ મારા સુરતી લાલા છે, આ મારા સુરતના ભાઈઓ બહેનો છે. આજે આ તિરંગા યાત્રાનું અદ્ભુત દ્રશ્ય દેશ માટે પણ પ્રેરક બની રહેશે. મારી તમને બધાને ખૂબ ખૂબ શુભકામનાઓ. ધન્યવાદ.
तो इस संदेश के साथ ही इस बुलेटिन में बस इतना ही। हमें दीजिए अनुमति। नमस्कार।
आजादी के अमृत महोत्सव का प्रारंभ हो रहा है।
आजादी का अमृत महोत्सव स्वतंत्रता के 75 वर्षों के साथ हमारे देश के गौरवशाली इतिहास।